प्रधानमंत्री Narendra Modi गुरुवार को Tamil Nadu के Kanyakumari में बने विवेकानंद रॉक मेमोरियल पहुंच रहे हैं। रॉक मेमोरियल में बने ध्यान मंडपम में PM मोदी दो दिनों तक ध्यान लगाएंगे। अब इस पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने प्रतिक्रिया दी है। प्रमोद कृष्णम ने कहा कि दो हज़ार चौबीस का चुनाव दो लोगों के बीच है। एक वो लोग हैं जो धर्म के साथ हैं, एक और ऐसे लोग हैं जो धर्म को मिटाना चाहते हैं। Narendra Modi का वहां जाना आध्यात्मिकी चेतना का विषय है। इतना ही नहीं, उन्होंने सोशल मीडिया साइट एक्स पर भी लिखा कि साधु की साधना आध्यात्मिक चेतना और आस्था का विषय है, मगर ये बात उनकी समझ में नहीं आएगा जिनकी आस्था वेटिकन में है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi के दौरे के लिए तमाम व्यवस्थाएं की जा रही हैं। उनके विवेकानंद रॉक मेमोरियल पर पैंतालीस घंटे के प्रवास के लिए सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त किए गए हैं। इस दौरान मोदी यहां ध्यान लगाएंगे। उधर Tamil Nadu में सत्तारूढ़ डी एम के ने प्रधानमंत्री के आध्यात्मिक प्रवास की अनुमति देने के खिलाफ जिलाधिकारी के सामने याचिका दायर की थी। इसमें उन्होंने चुनाव आचार संहिता लागू होने और पर्यटन सीजन का हवाला दिया। डी एम के ने कहा कि पर्यटन सीजन में घरेलू और विदेशी पर्यटक बड़ी संख्या में आएंगे। गौरतलब है कि पाँच साल पहले उन्होंने दो हज़ार उन्नीस के चुनाव प्रचार अभियान के बाद केदारनाथ गुफा में ध्यान लगाया था।